So what's up guys, first of all welcome to our channel help hai beta.
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए ऐसे क्वेश्चन लाए हैं जो कि विगत वर्षों में कई एग्जाम्स में पूछे गए हैं और भविष्य में भी इनके पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। क्वेश्चन फर्स्ट है दोस्तों, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? ऑप्शन नंबर एक महात्मा गांधी, ऑप्शन नंबर दो जयप्रकाश नारायण, ऑप्शन नंबर तीन विनोबा भावे या फिर ऑप्शन नंबर चार राम मनोहर राय जी ने। दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर गैस करने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा। इसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर दोस्तों आप ज़्यादा समय लेना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप ज़्यादा समय ले सकते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन विनोबा भावे। भूदान आंदोलन सन उन्नीस सौ इक्यावन में आरंभ किया गया था और यह स्वैच्छिक भूमि सुधार आंदोलन था। सेकंड क्वेश्चन है, लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर एक C V Raman, option number दो रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन नंबर तीन अमर्त्य सेन, ऑप्शन नंबर चार अरविंद घोष। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर चार अरविंद घोष। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक अरविंद घोष जी है। क्वेश्चन थर्ड है, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? ऑप्शन नंबर एक C V Raman, option number दो रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन नंबर तीन हरगोविंद खुराना, ऑप्शन नंबर चार अरविंद घोष जी। क्वेश्चन थर्ड का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर दो रविंद्रनाथ टैगोर जी। रविंद्रनाथ टैगोर को उनकी कविताओं की पुस्तक गीतांजलि के लिए 1913 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्वेश्चन फोर्थ है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, विजय लक्ष्मी पंडित या फिर पिंगली वेंकैया ने। क्वेश्चन फोर्थ का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर चार पिंगली वेंकैया जी ने। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन पिंगली वेंकैया जी ने डिजाइन किया था और इसे भारतीय संविधान सभा द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। क्वेश्चन फिफ्थ है, पहली बार जनगण मन कहाँ गाया गया था? ऑप्शन आपके पास कोलकाता, मुंबई, गुजरात या फिर दिल्ली में। क्वेश्चन फिफ्थ का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर एक कोलकाता में। पहली बार जनगण मन सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को कोलकाता में गाया गया था। क्वेश्चन सिक्स्थ है, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? ऑप्शन आपके पास दादा भाई नौरोजी, सैयद अहमद, जेम्स हिक्की या फिर जवाहरलाल नेहरू जी ने। क्वेश्चन सिक्स का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन जेम्स हिक्की। भारत में पहला समाचार पत्र जेम्स हिक्की जी ने शुरू किया था। भारत का पहला अखबार 29 जनवरी 1780 को छापा गया था। इसकी भाषा अंग्रेजी थी। इसका नाम था बंगाल गजेटियन। क्वेश्चन सेवन्थ है, भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया था? Lord Dalhousie, Lord Cornwallis, Lord Curzon या फिर लॉर्ड वेलेस्ली ने।
क्वेश्चन सेवन्थ का आंसर चला जाएगा option number two, Lord Cornwallis. Bharat में सिविल सेवाओं का सूत्रपात लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था और सिविल सर्विसेज को ज्वाइन करने वाले भारत के प्रथम व्यक्ति सत्येंद्र नाथ टैगोर बने थे। क्वेश्चन एट्थ है, किस वर्ष ओडिशा बिहार से पृथक हुआ था? 1936 में, 1943 में, 1942 में या फिर 1956 में? क्वेश्चन एट्थ का आंसर चला जाएगा 1936 में। उड़ीसा और बिहार 1936 में पृथक हुए थे। 1 अप्रैल 1912 को दोनों बिहार और उड़ीसा प्रांत के रूप में बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हो गए थे और फिर 22 मार्च 1936 को बिहार और उड़ीसा अलग प्रांत बन गए थे। क्वेश्चन नाइन्थ है, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? ऑप्शन है रामनाथ पुरी, तारकनाथ दास, जीडी कुमार या फिर लाला हरदयाल जी ने। क्वेश्चन नाइन का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर दो, तारकनाथ दास। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार तारकनाथ दास जी ने शुरू की थी। इसके माध्यम से सामाजिक सुधारों की आवाज़ उठाई गई और वर्ष 1910 में भारतीय सेना से अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का आह्वान किया गया। Question ten and last question है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? डॉक्टर राधाकृष्णन, महात्मा गांधी, मदन मोहन मालवीय, रविंद्रनाथ टैगोर। क्वेश्चन टेन का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मदन मोहन मालवीय। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक मदन मोहन मालवीय जी थे। इसे बीएचयू यानी कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कहा जाता है और इसकी स्थापना 1916 ईस्वी में हुई थी। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं कि आपको कितने क्वेश्चन का सही आंसर आता था। और दोस्तों, ऐसे ही जनरल नॉलेज की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल help hai beta को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.